हेलो फ्रेंड्स, तो मैं सौरभ फ्रॉम CRICKETERSHOP वापस आ गया हूँ आपके पास। बैट्स लेके आया हूँ जो कि आज रहने वाले हैं Premium बैट्स, काफ़ी टॉप क्वालिटी के बैट रहेंगे। और जैसा आप मेरे पीछे देख सकते हैं, मेरे पास ये एसजी के कवर है, तो it means ये एसजी के बैट रहने वाले हैं। तो इसके साथ जो नई टेक्नोलॉजी आई है हम उसके बारे में बात करेंगे। जो इसके साथ जो टेक्नोलॉजी आ रही है, जैसे स्ट्रेट बैट 8, इसके पीछे एक सेंसर लगाएगा, ये बैट के साथ बिल्कुल साथ में आ रहा है। तो आप अपने बैट की डायमें अपनी शॉट्स को देख सकते हैं और उसको देख सकते हैं आप कैसे स्वीप शॉट मांग रहे हैं, कैसे स्विंग आ रहा है आपका बैट का। तो अभी सारी टाइमिंग एक्यूरेसी, ये एसजी का जो एक सॉफ्टवेयर है आपको डाउनलोड करना पड़ेगा अपने फ़ोन के अंदर ऐप को, और ये सेंसर को बैट के ऊपर लगाना होगा और उसके बाद आपकी सारी डायमेंशंस है वो आपके फ़ोन पे आ जाएगी। तो उस बारे में हम बात करेंगे और जल्दी से करते हैं हम शुरुआत बैट की। और अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, तो उससे आपको नए अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो जैसे मैंने आपको बताया, हम Premium बैट्स की बात करेंगे। तो मेरे पास तीन Premium बैट्स आए हैं आज, और ये ब्रांड रहने वाला है जी। जैसा आप इसका लेदर कवर आप देखेंगे, बिल्कुल Premium लेदर कवर है। तो जैसा इसका कवर है वैसा ही ये बैट रहने वाला है। तो जैसे अब ये Premium लुक आ रही है बैट की, कवर की, तो बैट भी ऐसे ही आएगा। बट खेलना हमें बैट से, तो बैट ज़्यादा ज़बरदस्त होना चाहिए। तो मैं आपको वही बैट दिखाने वाला हूँ आज। तो मॉडल नहीं मेरे पास आ गया। सबसे पहले triple crown original LE bat है, लिमिटेड एडिशन बैट्स है। और इस पर आप देखेंगे this bat comes with SG straight bat sensor के साथ ये बैट आने वाला है। और इसके साथ जैसे आप देखेंगे पीछे सेंसर पे नहीं लगा, बट जो ये सेंसर तीन मेरे पास आए हैं उसी तीन बैट के सेंसर हैं। तो मैं अगर हम इसकी बात करें शुरुआत से, तो ये राउंड हैंडल बैट रहने वाला है। आप देखेंगे इसकी profile की अगर हम बात करें, मिड टू लो profile रहेगी। एजेस 41 तो नहीं होंगे, 40 के राउंड इसके रहेंगे एजेस। और आप देखेंगे यहाँ पे एसजी का लोगो, इनग्रेव्ड लोगो है। और स्टिकर की बात करें तो green and black colour sticker है, डार्क ग्रीन कलर। और बैट की मेन जो ग्रेन्स और profile जो उसकी होती है, तो हम ग्रेन्स की बात कर लेते हैं। तो ग्रेन्स इसमें आएंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 grains का बैट है, ये स्ट्रेट ग्रेन्स बैट। हल्की जिसमें रेडवुड है, मतलब 20% रेडवुड, बाकी सारा ये वाइट वुड है, सॉफ्ट विलो। एंड उसके साथ ही साथ जो इसकी एमआरपी रहने वाली है 1,09,999, यानी कि 109999 इसकी एमआरपी है। सितंबर 2023 का ये रहेगा प्रोडक्ट। और इसका ping, जो एक बैट का ping बहुत ज़रूरी होता है, तो हम जल्दी से करते हैं इसका ping टेस्ट।
ping इसका बहुत शानदार पिंग है। आप देखेंगे इस बैट के ऊपर सिंगल ब्लैमिश भी नहीं है। अगर आप इसका फेस देखेंगे तो आपको सिंगल ब्लैमिश नहीं दिखने वाला है। इस पर स्ट्रेट ग्रेन्स हैं, बिल्कुल सीधी ग्रेन्स है, कोई ग्रेन टेढ़ी नहीं जा रही, बिल्कुल स्ट्रेट ग्रेन्स, एक परफेक्ट बैट जिसे बोलेंगे वो ये बैट आने वाला है। एक लाख दस हज़ार की इसकी ऑलमोस्ट एम आर पी है। डिस्काउंट्स आपको बेस्ट डिस्काउंट इसमें मिलेगा और इसकी प्रोफाइल बहुत अच्छी है, बैलेंस इसका बहुत अच्छा है। और मैं इसका वेट भी एक बार देख लेता हूँ, वेट कितना है इसका, 1175 ग्राम्स का रहेगा इसका वेट, विद अलॉन्ग विद आपके साथ स्ट्रेट एट बैट का जो उसमें सेंसर है वो बैट के बिल्कुल साथ आएगा, तो उसके कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है, वो बिल्कुल फ्री है बैट के साथ, तो वो भी आपको साथ में मिलेगा। देन उसके बाद जो नेक्स्ट बैट है, नेक्स्ट बैट भी हमारा बिल्कुल सेम। अगर हम इस प्रोफाइल की बात करें तो रेड वुड उसमें आउटर साइड है, इनसाइड आपकी वाइट विलो आएगी। तो ग्रेन्स की अगर हम बात करें तो one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen grains का बैट है ये भी, बिल्कुल स्ट्रेट ग्रेन्स, कहीं भी आप देखेंगे बिल्कुल ब्लैमिश नहीं है, पूरा क्लीन बैट है, फ्रंट से बैक से। जितनी ग्रेन्स अगर आप देखेंगे इसके फेस पे सामने दिख रही है उतनी आपको इसके बैक साइड भी ग्रेन्स सेम दिखेंगी। राउंड हैंडल बैट रहने वाला है, प्रोफाइल फुल प्रोफाइल बैट है, हल्की सी भी इसमें देखेंगे कंकेविंग नहीं है बिल्कुल भी। सेम जिसमें एस जी का अनपार लोगो आप देखेंगे इंग्रेव्ड हो रखा है from the company and MRP जो इसकी रहने वाली है एक लाख दस हज़ार ही है। फुल प्रोफाइल का बैट फोर्टी प्लस इसके रहेंगे एजिस, ट्वेंटी नाइन प्लस रहेगा इसका टो। और इसका मैं आपको दिखाता हूँ ping, then will check the weight. मतलब बैट पे अगर बॉल लग रही है तो बॉल खुद निकल रही है, आप देखेंगे मैं बिल्कुल फोर्स नहीं लगा रहा हूँ, ये देखो अगर बॉल इस पर लग रही है पंच, तो ये क्वालिटी होती है एक अच्छे विलो की, एक प्लेयर ग्रेड का विलो है ये, ऊपर प्लेयर ग्रेड से विलो है, प्रीमियम विलो। और उसके बाद जो इसका वेट है 1176 ग्राम्स, ऑलमोस्ट 1170 के अराउंड ये आएगा जब हम इसकी पैकिंग को ओपन करेंगे। देन ये हमारे पास लास्ट बैट, वो भी इसका रहने वाला बिल्कुल same model, triple crown original LE, ये भी सेंसर के साथ आएगा। राउंड हैंडल बैट है। ग्रेन्स की अगर हम बात करें तो इसमें ग्रेन्स आ जाएंगे one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen grains का बैट। हल्की सी रेड वुड है, बाकी इसमें वाइट वुड है ये।
profile की अगर हम बात करें तो full profile bat, हल्की सी भी इसमें देखेंगे कंकेविंग बिल्कुल भी नहीं है, पूरा बैट मीट से भरा हुआ है। और इसकी अगर आप देखेंगे बिल्कुल सेंटर जो शोल्डर से थोड़ा सा पार्ट नीचे है तो पूरा बैट यहाँ से लेके और नीचे बॉटम से थोड़ा सा ऊपर देखेंगे तो यहाँ तक पूरा मीट से बैट भरा हुआ है। तो अगर आप बॉल यहाँ पे कनेक्ट होती है तो ईजिली ये ग्राउंड क्लियर कर सकती है। बाकी आपकी प्लेइंग स्किल्स के ऊपर डिपेंड करेगा। सेम एमआरपी पे बैट है, एक लाख दस हज़ार इसकी भी रहेगी एमआरपी। और इसके एजेस की अगर हम बात करें तो 40 एम के रहेंगे इसके एजेस, 29 का एग्जैक्ट रहेगा टो। और पिंग मैं आपको दिखाता हूँ इसका, शानदार इसका भी पिंग, तीनों बैट का पिंग ज़बरदस्त पिंग है। अगर आपको पिंग को थोड़ा और साउंड को क्लियरिटी के साथ सुनना है तो आप इसको ईयरफोन लगा के यूज़ कर सकते हैं। और वेट इसका 1171 ग्राम्स, तो यानी कि 1167 और 66 के अराउंड ये बैट आफ्टर रैपिंग के बाद ये आने वाला है। एंड उसके साथ आपको जैसे मैंने आपको बताया हर बैट के साथ स्ट्रेटेड बैट का सेंसर जैसे इस पर देखेंगे लगा हुआ है स्टिकर, तो उसके साथ सेंसर भी बिल्कुल आपको मिलेगा। तो ये थी एक हमारी ट्रिपल क्राउन ओरिजिनल एलई की वीडियो रिव्यू की। उसके साथ हमारी और भी वीडियोज़ आए, आएंगी इसके बाद। तो जल्दी से आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और चैनल पे बने रहें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.